Welcome to Examgadh. Friends, आज है 27 मई 2019 और 27 मई 2019 से Current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सबको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स, हर क्वेश्चन के बाद में आपको उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बताऊंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और उसके बगल में लगी हुई इस घंटी बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे आपको हमारी वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन मिल पाएगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के आतंकी संगठन जमात उल मुजाहिदीन पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में भारत ने बांग्लादेश के आतंकी संगठन जमात उल मुजाहिदीन पर प्रतिबंध लगा दिया है। अब आइए इस क्वेश्चन से फुल डिटेल्स जान लेते हैं। बांग्लादेश स्थित आतंकी संगठन जमात उल मुजाहिदीन बांग्लादेश जेएमबी को भारत सरकार द्वारा आतंकवाद विरोधी कानून यूएपीए के तहत प्रतिबंधित कर दिया है। जेएमबी बांग्लादेश की राजधानी ढाका के एक कैफे में 2016 के आतंकी हमले में शामिल था। फ्रेंड्स, बात की गई है बांग्लादेश की, तो आपको पता होना चाहिए कि बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, यहाँ की करेंसी टका है और फ्रेंड्स वर्तमान में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना है। Next question, New Space India Limited का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का उद्घाटन बेंगलुरु में किया गया है, तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अब आइए इस क्वेश्चन के बारे में फुल डिटेल्स जान लेते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने बेंगलुरु में अपनी नई वाणिज्यिक शाखा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, इस नई वाणिज्यिक शाखा का उद्देश्य भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रमों में उद्योग की भागीदारी को बढ़ाना है। अब बात की गई है इसरो की, तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई थी, 15 अगस्त 1969, और वर्तमान में इसके चेयरमैन के सिवान हैं, जबकि इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्टेमिस कार्यक्रम का खुलासा किसने किया है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में आर्टेमिस कार्यक्रम का खुलासा नासा ने किया है। अब यह आर्टेमिस कार्यक्रम क्या है, आइए इसके बारे में फुल डिटेल्स जान लेते हैं।
नासा ने 2024 मून मिशन आर्टेमिस के लिए शेड्यूल का अनावरण किया है। चंद्रमा की ग्रीक पौराणिक देवी और अपोलो की जुड़वा बहन के ऊपर मिशन को आर्टेमिस नाम दिया गया है। और फ्रेंड्स, यह मिशन पहली बार एक महिला अंतरिक्ष यात्री को चंद्रमा की सतह पर ले जाने के लिए प्रतिबद्ध है। और फ्रेंड्स, बात की गई है नासा की, तो आइए नासा के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले नासा का फुल फॉर्म क्या होता है? तो नासा का फुल फॉर्म होता है national aeronautics and space administration. और फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 29 जुलाई 1958 को की गई थी, 29 जुलाई 1958। और फ्रेंड्स, वर्तमान में नासा के प्रमुख जिम ब्रेंडस्टाइन हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इस क्वेश्चन के बारे में ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रहने चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स शेयर कर दीजिएगा और वीडियो पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका का कौन सा राज्य मानव शव से खाद बनाने की मंजूरी देने वाला पहला राज्य बन गया है? तो फ्रेंड्स, अमेरिका का वाशिंगटन मानव शव से खाद बनाने की मंजूरी देने वाला पहला राज्य बन गया है। तो आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड फुल डिटेल्स जान लेते हैं। अमेरिका का वाशिंगटन मानव शव से खाद बनाने की मंजूरी देने वाला पहला राज्य बन गया है। मई 2020 से लागू होने वाले इस नियम के तहत लोगों के पास अपने शव को कंपोस्टिंग के लिए देने का विकल्प होगा। अब फ्रेंड्स, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मानव शव से खाद बनाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो उसका आंसर हो जाएगा अमेरिका। तो बस वीडियो को ध्यान से देखिए क्योंकि वीडियो के अंदर से भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया की सबसे महंगी दवा का क्या नाम है? तो फ्रेंड्स, दुनिया की सबसे महंगी दवा का नाम है जोलगेनस्मा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब आइए इस क्वेश्चन के बारे में फुल डिटेल्स जान लेते हैं। अमेरिका के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने बच्चों में पाई जाने वाली दुर्लभ विकृति स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी की जीन थेरेपी के लिए एक दवा मंजूर की है, जो इस समय दुनिया के बाजारों में मौजूद दवाओं में सबसे महंगी दवा बन गई है। और फ्रेंड्स, इस दवा की कीमत है 20 लाख डॉलर। जहाँ फ्रेंड्स, इस दवा की कीमत 20 लाख डॉलर है। और इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है फ्रेंड्स जोलगेनस्मा। तो आपको नाम भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोपियन गोल्डन शू अवार्ड किसने जीता है? तो हाल ही में यूरोपियन गोल्डन शू अवार्ड को लियोनेल मेसी ने जीता है। तो आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। अब आइए इस क्वेश्चन के बारे में फुल डिटेल्स जान लेते हैं। स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने इतिहास रचा जब उन्होंने लगातार तीसरी बार यूरोपियन गोल्डन शू अवार्ड जीता। और फ्रेंड्स, यह मेसी का छठा यूरोपियन गोल्डन शू अवार्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विस्तारा के नए सीएसओ कौन बने हैं? तो हाल ही में विस्तारा के नए सीएसओ विनोद कानन बने हैं। तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब आपके मन में बात आ रही होगी कि विस्तारा क्या है, तो फ्रेंड्स आइए इसके बारे में फुल डिटेल्स जान लेते हैं। Vistara Tata S I A private limited के स्वामित्व वाली भारतीय घरेलू एयरलाइंस है, जिसका मुख्यालय कार्यालय गुड़गांव हरियाणा में स्थित है तथा मुख्य आधार केंद्र इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली में है। फ्रेंड्स, इसके साथ ही आपको याद रखना है कि सीएसओ का फुल फॉर्म होता है चीफ स्ट्रेटजी ऑफिसर। जी हाँ friends, chief strategy officer. Next question, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी कंपनी द्वारा स्टारलिंक नेटवर्क के लिए 60 उपग्रहों का प्रक्षेपण किया गया है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में अंतरिक्ष एजेंसी या कंपनी स्पेस एक्स द्वारा स्टारलिंक नेटवर्क के लिए 60 उपग्रहों का प्रक्षेपण किया गया है। अब आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड फुल डिटेल्स जान लेते हैं। अमेरिका में निजी क्षेत्र की अंतरिक्ष कंपनी स्पेस एक्स ने स्टारलिंक नेटवर्क के लिए 60 उपग्रहों को प्रक्षेपित किया है। इन उपग्रहों को फाल्कन 9 रॉकेट से केप कैनेवेरल फ्लोरिडा से प्रक्षेपित किया गया है। और फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि इन 60 उपग्रहों का प्रक्षेपण लोगों को हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना के किस विमान को स्वदेशी बायोजेट ईंधन पर संचालित होने का वाणिज्यिक प्रमाण पत्र दिया गया है? तो फ्रेंड्स, भारतीय वायुसेना के विमान A N N thirty two को स्वदेशी बायोजेट ईंधन पर संचालित होने का वाणिज्यिक प्रमाण पत्र दिया गया है। अब आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड फुल डिटेल्स जान लेते हैं। भारतीय वायुसेना आईएएफ के ए एन थर्टी टू परिवहन विमान के बेड़े को 10% जैव जेट ईंधन के मिश्रण वाले विमान ईंधन के इस्तेमाल की अनुमति दे दी गई है। और फ्रेंड्स, परिवहन विमान बेड़े को शुक्रवार को जैव जेट ईंधन के इस्तेमाल के लिए प्रमाणन मिल गया है। अब यहाँ पर बात की गई है भारतीय वायुसेना की। तो फ्रेंड्स, भारतीय वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को की गई थी, 8 अक्टूबर 1932 और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। और इसका जो वर्तमान में एयर चीफ मार्शल हैं बी एस धनोआ हैं। और फ्रेंड्स, आपको ये भी याद रखना है कि एयरफोर्स डे अर्थात भारतीय वायुसेना दिवस प्रत्येक वर्ष 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन से इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन सकती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत 16वीं लोकसभा को भंग करने की सिफारिश की गई है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 85 के बा के तहत 16वीं लोकसभा को भंग करने की सिफारिश की गई है। अब आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड फुल डिटेल्स जान लेते हैं। श्री रामनाथ कोविंद ने मंत्रिमंडल की सलाह को स्वीकार करके लोकसभा को भंग करने के आदेश पर हस्ताक्षर कर दिए हैं और 16वीं लोकसभा का कार्यकाल 3 जून को समाप्त होना था। जबकि फ्रेंड्स, राष्ट्रपति ने संविधान के अनुच्छेद 85 की धारा 2 के उपबंध बा के तहत यह कदम उठाया है। ये क्वेश्चन आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और आने वाले एग्जाम्स में 100% पूछा जाएगा, तो आपको ये याद रखना है कि आर्टिकल 85 के तहत ये कार्य किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शंघाई सहयोग संगठन का द्वितीय मीडिया फोरम कहाँ आयोजित हुआ है? तो फ्रेंड्स, शंघाई सहयोग संगठन का द्वितीय मीडिया फोरम हाल ही में बिश्केक में आयोजित किया गया, तो आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अब आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड फुल डिटेल्स जान लेते हैं। किर्गिस्तान के बिश्केक में 23 मई से 26 मई 2019 तक दूसरा शंघाई सहयोग संगठन एससीओ मॉस मीडिया फोरम आयोजित किया गया और इस फोरम की बैठक में सूचना और प्रसारण मंत्रालय का एक शिष्टमंडल भारत का प्रतिनिधित्व कर रहा है। फोरम का उद्देश्य एससीओ देशों के बीच मॉस मीडिया के क्षेत्र में आदान प्रदान और सहयोग को मजबूत बनाना है। अब फ्रेंड्स, यहाँ से आपको याद रखना है कि वर्तमान में भारत के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव हैं वो हैं Amit Khare. Next question, very important question है ये भी, the making of a legend पुस्तक के लेखक कौन है? तो friends, the making of a legend पुस्तक के लेखक हैं आपके बिंदेश्वरी पाठक, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, तो आइए उसके बारे में भी जान लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जीवन पर लिखी गई coffee table book the making of a legend के लेखक बिंदेश्वरी पाठक हैं और इस पुस्तक में मई 2014 में प्रधानमंत्री का पदभार ग्रहण करने के बाद से मोदी जी की जीवन यात्रा, उनके संघर्षों और प्रयासों को चित्रित किया गया है। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? क्योंकि ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जीवन पर लिखी गई एक बुक है।
और फ्रेंड्स, कल की वीडियो का आंसर है आंध्र प्रदेश के नए सीएम कौन बने हैं, तो जगन मोहन रेड्डी बने हैं। अब फ्रेंड्स, अब आपकी बारी है, अगर आपके लिए प्यारा सा छोटा सा चैलेंज है, अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो उसको कमेंट करके बताइए। सत्रहवीं लोकसभा 2019 के लिए कितनी महिलाएं सांसद के रूप में निर्वाचित हुई हैं? तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो, तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, चैनल में आप पहली बार आए थे तो इसको Subscribe करके इस घंटी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारी वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन मिल पाएंगी। और फ्रेंड्स, वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।